असलाम वालेकुम फ्रेंड्स आज मैं बना रहे हूँ इदुल मिलादिन नभी स्पेशल पूरी और खीर इसके लिए यहां पर मैं आदा किलो से थोड़ी सी कम चने की डाल ली हूँ उसको दो पानी से दो के ली हूँ और थोड़ा सा इसमें मिठा तेल डालके मैं इसको कूकर लगा के गला के लूँगी आप लोग इसे खोपरे किसे भी बना सकते हैं पूरी लेकिन मैं चने की डाल और गुड़ के पूरी बना रहे हैं तो इसके लिए यहां पर मैं कूकर लगा के अच्छी तरीके से डाल को गला के लूँगी कम से कम ने 8-10 सीटियां लूँगी और मिकस करें नेट से 6ड जिन इच्छी तरीके से नहीं मिकस करू है तो फ्लेवर बहुत अच्य करें सब्सक्खिना पकाना है यहां पर में सोफ और मिक्सर में पीष के लिए। इसका भी fort How to eat डाल де हमार चन्य की डाले रखोंगी और यहां पर मैं आटा लगाऊंगी आटा लगाने के लिए आपर आदा किलो मैदे का अटा ली हूं मैं इसको अच्छी तरीके से छान के लिए हूं और इसके बाद यहां पर मैं तेल डाली हूं तेल आप घी भी आट कर सकते हैं लेकिर मैं इसमें तेली आट करूं के बाद हमें पानी डाल के आट अच्छे से लगाना जयादा सउफ भी नहीं ज्यादा घढ़ भी नहीं ही इस तरीके का अटा में लगा लेजी लीए और इसके बाद यहां पर मैं पेडी काट के लिए हूँ पूरियों के लिए जाप लोगों के हिसाब कर दो पेड़े तो इसके लिए इसके इस तरीके के मैं पेड़े काट के लिए हूँ और इसको मैं बेल के लूँगी हमें पूरी को बेलना है दो पूरियों को बेल के हम पूरी बनाएंगे यह देखिए पहले मैं एक पूरी बेलना है यह देखिए गोल गोल करके हमें पूरियों को बेल के ले के हमें पूरी बनाना है इस तरीके से यह देखे पूरी के अंदर हमें यह पूरान अच्छी तरीके से भरना है पूरान हम जितना अच्छा भरेंगे पूरी खाने के लिए अच्छी लगेगी इसके लिए यहां पर मैं इस पूरान अच्छी तरीके से भर रही हूं भरके आप लोग वो आ पती है पर झाले रहाँ मैं यहां धियोत करते हैं यहां चेहें एक हैसे होड़े आप भारी हिए कोड़े हो तस दिसमाना वालं कि के बारा धुरियों में ध्युटा को statistically गूरा बिया को갈ा है यह करूंगे हमें अच्छी तरीके से पूरी को प्याक करना है ताकि हमारी पूरी तेल में दालने के बाद फूटे ना इसके लिए हमें अच्छी तरीके से सबर से पूरी को प्याक करके लेना है यह हमारा दाल का पूरन रहता है तो वजन से तेल में जाने के बाद हमारी पू करणौला बना कि उतरी को निया से प्राल बना काई और उतर और इसे वे कर्नौला आप किने का सके पुर्णी पारते हैं बना कों से वरूम की जलित गोल कर अधना है यह यह जाला दाल में पूरें चम्मच भरके पूरान इसके पर रखना है और इसको अच्छे से पानी लगा के इसको भी यही पूरी को फोल्ड करके हमें बनाएंगे थोड़ा सा पूरान को प्रेस करके लेंगे इस तरीके से और हाथ का डिजैन बनाके इसको बनाएंगे इस तरीके के भी पूरियां बना सक कुंके हależy करते हैं महिद इस तरीके का हमें डिजर्न बनाना है सुट इसको बी Когда हम घुतना पूरी को तरीके से प्याग्स करना है अर्ट इस दितना कर नहीं नहीं से और हम पूरी पूटने का डर्ग नहीं रहेंगा ये देखे इस तरीके की ये भी पूरी हमें बनाना बनाए है और तेल को भी हमें ज्यादा गरम नहीं करना है बस मेडियम तेल हमारा गरम हो चुका है तो हमें आहिस्ता से पूरी को इसके अंदर हैट करना है ये देखे इस तरीके से एक एक पूरी ही करके हमें तलेंगे क्योंकि ये डाल की पूरी फटने का बहुत डर रहता है इसके लिए मैं एक एक पूरी ही करके तलूंगे अच्छे से एक तरफ का हमारा सिख जाए एक तरफ की हमारी अच्छे से तले फिर हम पल्ठा के इसको तल के लेंगे इसी तरीके से हम सारी के सारी पूरियों को तल के लेंगे इस तरीके से तलने से हमारा तेल भी नहीं खराब होगा और हमारी पूरियां भी नहीं फटेगी एक एक करके बड़े थोड़ा टाइम लगता है लेकिन पूरी आच्छी तले जाते हैं और बहुत अच्छे एकदम से क्रिस्पी तलना चाहिए हमें इसको आज को थोड़ा सा पहले तेल गरम होने के बाद फिर हमें आज को थोड़ा सा मीडियम करेंगे करके हमें इसको फ्राय करके लेंगे यह देखिए हमारी एकदम से लाल लाल विसको अगर चीटिन दाल विसको फ्राय कर सकते हैं लेकिन पूरी को आप एक ही फ्राय को पूरी तोटने का डर रहता है यहां पर यह भी मैंने इसको यह अच्छी तरीके सा आज अटा करना है कर दो यहां पर न हेखिए इसलों। और यहां पर मैंने खीर के लिए बगोना चड़ा लिया है इसके अंदर में देड़ चमच भर के गी आट करी हूं उसके बाद थोड़ा सा खोप्रे करेंगी खोप्रे को हम दाग नहीं लगाएंगे लाल नहीं करना है थोड़ा सा सुनहरी होने तक फ्राइ करना है फिर उसके बनाऊंगी रचलड चयँ निकाल करते हैं और इसकी अच्छी तरीके से के लिदेगों ज़नर देने अचाली कहार के बिद्ध के लमज्ञार मैं निकाल चुकी हो भी नदेगे तो उसके बाद यहां पर मैं रात में ड्राइफ फूट ली थी काजू बादम को भिगा के छिलके निकाल के लिए बादम के और यहां पर चावल लिए हूँ चावल मैं साधे चावल ही लिए हूँ इसको भी मैं रात में भिगा लिए थी आप लोगे एक दो घंटे के लिए भ करेंगे हमारा यह दूद भी अच्छी तरीके से गरम हो रहा है हमें इतना गरम करना है कि हमारी मलाई उपर आए तब तक हमें दूद को पका के लेना है और हमारा दूद अच्छी तरीके से पकना चाहिए और इसको अच्छा पकने तक हमें आराम आराम से पका के लेंगे हमार अछे के लिया हमें चांवल बे चांवल को बएक डूट वामक के बाद यहां हमें कम से कम 15 मिलर्व और दूद की पेस्ट को अच्छे उच्छी चाहंवल kalau अच्छी से रेडि हो चुकी है अब मैंने समय आप मैं से में काक्यागि हमारी की पूरी अच्छी तरीके से रेडि हो चुकी तुन कि हम थो दोड़ा से ड्राइफॡ टाइट करेंगे ड्राइफॡ से घैज..क्षी थरेडिक.. हम लोग इसके फातिया दिलाते हैं आप लोग भी दिलाते हैं तो इसी तरीके से बनाई है आप लोग अगर रिब डाल के नहीं बनाते हैं तो खोपरे की पूरी बनाके भी इसकी तरीके के फातिया दिला सकते हैं यह देखे हमारी पूरी की पूरी खीर पूरी बनके रेडी हो करेंगे हमारी रसीपिट देखेंगे